हेलो फ्रेंड्स, मेरे इस palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूँगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊँगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। क्या आप भी जानना चाहते हैं कि आपकी कुंडली में राजयोग या धन योग है या नहीं? कौन सा रत्न आपका भाग्य उदय करवा सकता है? कहीं कुंडली में मंगल दोष, काल सर्प दोष या शनि की साढ़े सती तो नहीं चल रही? अब आपके सभी सवालों के जवाब मिलेंगे आपकी पर्सनल भृगु पत्रिका में, वो भी सिर्फ 501 रुपए में। साथ ही आपको मिलेगा आपके आने वाले 10 सालों का भविष्यफल भी। तो अपनी पर्सनल भृगु पत्रिका की डिजिटल कॉपी मंगवाने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक के ऊपर क्लिक करें और मंगवाइए अपनी पर्सनल भृगु पत्रिका। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायरिश शेप में नजर आ रही है। हल्की लंबाई ली हो इनकी हथेली इंडिकेट करती है एक हार्डवर्किंग टाइप की पर्सनैलिटी को और साथ ही साथ काफी एनालिटिक टाइप की पर्सनैलिटी को भी। और अगर हम देखें इनकी फिंगर्स की लंबाई को तो यहाँ पर आप देख सकते हैं काफी अच्छी लंबाई में इनकी फिंगर्स हैं। और शनि फिंगर की हम अगर बात करते हैं तो आप यहाँ पर देखेंगे सबसे ज्यादा अच्छी लेंथ में इनकी शनि फिंगर ऐसे नेटिव काफी मेहनती नेचर के होते हैं, हार्डवर्किंग होते हैं अपनी लाइफ में और काफी हार्डवर्क कर कर आगे बढ़ते हैं। और अगर हम बात करते हैं इनकी गुरु फिंगर और सूर्य फिंगर की, तो यहाँ पर आपको हल्का सा झुकाव नजर आएगा इन फिंगर्स का, कुछ इस तरह से शनि फिंगर की तरफ होता हुआ। जब सभी फिंगर शनि फिंगर की तरफ झुक रही हो तो नेटिव थोड़ा सा आइसोलेटेड होता है, वैराग्य की भावना ऐसे व्यक्ति के भीतर रहती है। और ओवरऑल फिंगर्स की थिकनेस में कोई कमी नहीं है, काफी थिक नजर आ रही है इनकी फिंगर्स, जो इंडिकेट करती हैं काफी अच्छी एनर्जी एंड स्टेमिना को। और अगर हम लंबाई की बात करते हैं, इंडेक्स फिंगर काफी अच्छी लेंथ में है, जिस वजह से नेटिव के भीतर काफी अच्छी लीडरशिप क्वालिटीज रहती हैं। ऐसे व्यक्ति दूसरों को लीड कर सकते हैं और अपनी लाइफ में काफी आगे बढ़ जाते हैं। और अगर हम बात करते हैं इनकी सूर्य फिंगर की, तो सूर्य फिंगर यहाँ पर लेंथ में कम नजर नहीं आ रही, थोड़ा सा झुकाव जरूर है, लेकिन एक अच्छी लेंथ में ये फिंगर क्रिएटिविटी वाली क्वालिटीज को इंडिकेट करती है। ऐसे व्यक्ति के भीतर काफी अच्छी क्रिएटिव एंड आर्टिस्टिक क्वालिटीज रहती हैं। और साथ ही साथ यह फिंगर अगर अच्छी लंबाई में हो तो नेटिव का एक स्ट्रॉन्ग सोशल सर्कल भी बन जाता है। तो यहाँ पर ये सभी खूबियाँ इनके भीतर रहेंगी। बात करते हैं इनकी मरकरी फिंगर की, तो आप देख सकते हैं मरकरी फिंगर अच्छी लेंथ में है, लेकिन लो सेट है, यहाँ पर नीचे की तरफ सेट है और सूर्य फिंगर के टॉप फैलेंज तक नहीं पहुँच पा रही है इनकी मरकरी फिंगर। और अगर मरकरी फिंगर लो सेट हो लंबाई में सूर्य फिंगर के टॉप फैलेंज तक ना पहुँच पाए तो नेटिव की जो नेचर होती है थोड़ी सी शाई भी हो सकती है। ऐसे व्यक्ति दूसरों के साथ बहुत जल्दी ओपन अप नहीं हो पाते। बिजनेस एक्यूमेन में भी थोड़ी सी वीकनेस आने की संभावनाएं रहती हैं जब मरकरी फिंगर लो सेट हो। तो यहाँ पर कुछ नेगेटिव प्रभाव तो रहेंगे, लेकिन ओवरऑल कम्युनिकेशन स्किल्स में कोई मेजर प्रॉब्लम यहाँ पर होती हुई नजर नहीं आ रही। आगे बात करते हैं इनकी फिंगर्स के बीच में बनने वाले गैप्स की। आपको यहाँ पर हल्के गैप्स नजर आएंगे। इस तरह के गैप्स होने से नेटिव थोड़ा सा खर्चीला हो सकता है, थोड़ी सी इंडिपेंडेंट टाइप का स्वभाव होता है, थोड़ी सी जिद्दी नेचर जिसको हम कह सकते हैं, इस तरह की नेचर होने की संभावना है। मनी मैनेजमेंट में थोड़ी सी दिक्कतें आ जाती हैं खर्चीला होने की वजह से। धन को रोक कर रख पाना ऐसे व्यक्ति के लिए थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है जब सभी फिंगर्स के बीच में हल्के गैप्स हों और जिनमें से रोशनी आर पार जाती हुई दिखाई दे। आगे आप देख सकते हैं फिंगर्स के ऊपर खड़ी रेखाएं मौजूद हैं। ऐसी खड़ी रेखाएं अगर सभी फिंगर्स के ऊपर मौजूद हों तो नेटिव का जो स्वभाव है मिलनसार होता है, दूसरों के साथ बहुत ही अच्छे से तहजीब से पेश आने वाली नेचर भी ऐसे व्यक्ति की रहती है। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी माउंट्स को, और उसके बाद चेक करेंगे इनकी सभी रेखाओं को भी। तो यहाँ पर अगर मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूं तो कुछ इस तरह की एक रेखा बनकर सामने आ रही है, जिसमें आप देख सकते हैं इनका सूर्य माउंट और इनका शनि माउंट काफी हाई सेट है, मरकरी माउंट काफी लो सेट नजर आ रहा है, और जो इनका गुरु माउंट है यहाँ पर एवरेज सेट है, ना ही बहुत ज्यादा लो सेट इसको कहेंगे, ना ही बहुत ज्यादा हाई सेट। तो जैसे मरकरी के बारे में तो ऑलरेडी आपको बता चुका हूं कि अगर यह माउंट लो सेट हो जाए तो यहाँ पर थोड़े से कम्युनिकेशन स्किल्स वीक होते हैं, और दूसरी चीज शाई नेचर। लेकिन एक चीज अच्छी भी है यहाँ पर कि ये माउंट उभरा हुआ है, ऊपर की तरफ उठा हुआ है। अगर हम बाकी के माउंट्स के साथ कंपेयर करते हैं तो बाकी के माउंट्स अंदर की तरफ दब रहे हैं, जबकि मरकरी माउंट ऊपर की तरफ उठा हुआ नजर आ रहा है, जो काफी हद तक कमियों को दूर कर देता है। मरकरी रेखा इनके हाथ में मौजूद है, इस तरह की मरकरी लाइन हाथ में आ जाए तो बिजनेस एक्यूमेन स्ट्रांग हो जाता है। यही वो रेखा होती है जिसकी वजह से मनी ट्रायंगल बन पाता है। लेकिन यहां पर दिक्कत क्या हो रही है, इनका भाग्य रेखा यहां पर बहुत स्ट्रांग नहीं है, जिसकी वजह से कंप्लीट मनी ट्रायंगल बने। आपको बताना चाहूंगा कि तीन रेखाओं से मनी ट्रायंगल बनता है। एक तो यही रेखा होती है जिसको मरकरी लाइन कहते हैं, दूसरी ये रेखा होती है जिसको कहा जाता है माइंड की लाइन, और तीसरी ये रेखा होती है। अगर ये रेखा इस तरह से सीधा चलकर टच कर ले, ऐसे सीधा आगे बढ़कर माइंड की लाइन को टच कर जाए या इसको भी क्रॉस करके ऐसे आगे निकल जाए और यहां पर एक त्रिकोण क्रिएट कर दे, तो इसको हम कंप्लीट मनी ट्रायंगल मानते हैं। यहां पर क्या हो रहा है आप देख सकते हैं, यह रेखा यहां से शुरू हो रही है, लेकिन यहां पर आकर यह रेखा टूट रही है, बीच में मनी ट्रायंगल को खुला छोड़ रही है, जिस वजह से धन की इनकम तो अच्छी होगी लेकिन खर्चे भी बहुत अधिक हो जाते हैं ऐसे व्यक्ति के। धन का रुकना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है ऐसे नेटिव की लाइफ में। आगे आप देख सकते हैं इनके हाथ में बनने वाले इनके सूर्य और शनि माउंट को, ये दोनों माउंट्स अगर आप देखोगे तो दबे हुए नजर आएंगे। यह सूर्य है, यह सूर्य माउंट है, यह शनि माउंट है, दोनों ही दब रहे हैं। सूर्य माउंट अगर दब रहा हो तो नेटिव को ज्यादा यश नहीं मिल पाता, बेशक लोगों में पहचान अच्छी हो तो फिर भी बदले में यश नहीं मिलता। ऐसा व्यक्ति दूसरों की कितनी भी मदद कर ले, दूसरे व्यक्ति कोई सराहना नहीं करते हैं, दूसरे व्यक्ति प्रेज नहीं करते हैं। इस तरह की स्थितियाँ लाइफ में आ जाती हैं अगर ये माउंट दब रहा हो। और अगर देखा जाए इस माउंट के ऊपर आपको एक ऐसी आड़ी रेखा नजर आएगी जो यहाँ पर भी नजर आ रही होगी इस तरह से, ए, एक अधूरा गर्डल ऑफ वीनस ये बन रहा है। अगर यहाँ से भी जुड़ जाता तो ये पूरा गर्डल ऑफ वीनस होता। अधूरा गर्डल ऑफ वीनस है, लेकिन क्रिएटिविटी वाली क्वालिटीज इनके भीतर अच्छी हो जाएँगी, इसकी वजह से आर्टिस्टिक क्वालिटीज अच्छी हो जाएँगी। अधूरा गर्डल ऑफ वीनस होने से नेटिव को थोड़ी सी दिक्कतें तो आती हैं, इसकी वजह से मूडी टाइप की पर्सनैलिटी व्यक्ति की हो जाती है। और यहाँ पर एक ट्रायंगल की शेप आपको बनती नजर आएगी, जिस वजह से गवर्नमेंट की तरफ से लाभ मिल जाते हैं ऐसे व्यक्ति को। बेशक बहुत ज्यादा नेम एंड फेम और यश ना भी हो, लेकिन सरकार की तरफ से लाभ मिलने की संभावनाएँ रहती हैं। अब बात करते हैं इनके शनि की। यह माउंट दब रहा है। शनि माउंट अगर दब रहा हो तो नेटिव को लाइफ में काफी मेहनत करनी पड़ती है, लेकिन इसके साथ साथ अगर लंबी शनि रेखा हाथ में आ जाए तो मेहनत कम हो जाती है। लेकिन वो रेखा कैसी होनी चाहिए, यहाँ से शुरू होकर इस तरह से यहाँ तक पहुँच जाए तो इसको हम एक स्ट्रॉन्ग और लंबी भाग्य रेखा मानते हैं। यहाँ पर भाग्य रेखा की फॉर्मेशन कुछ इस तरह से, फिर ओवरलैपिंग, उसके बाद फिर से ओवरलैपिंग। यहाँ पर आप देखोगे यहाँ पर यह 36 की एज होती है, 36 की एज में काफी स्ट्रगल बढ़ेगी, लगभग 38 की एज तक स्ट्रगल ज्यादा रहेगी, 40 की एज के बाद से काफी अच्छी प्रोग्रेस रहेगी, बीच में अप्स एंड डाउन्स का सामना इनको करना पड़ेगा। बात करते हैं इनके गुरु माउंट की। आप देख सकते हैं यह बृहस्पति माउंट का एरिया कहलाता है, लेकिन हल्का सा यह भी वीक हो रहा है। इसके वीक होने से फैमिली की तरफ से मिलने वाले सुखों में कमी आ सकती है, घर से दूर भी रहना पड़ सकता है ऐसे व्यक्ति को, चाहे जॉब के सिलसिले में, चाहे काम के सिलसिले में या पढ़ाई के सिलसिले में ऐसे व्यक्ति अपनी फैमिली से दूर रह सकते हैं। और आप देख सकते हैं यहाँ पर एक अधूरा इस तरह का बनता हुआ गुरु वलय भी बन रहा है। यह गुरु वलय की फॉर्मेशन होती है दोस्तों। अगर इसमें कोई भी ब्रेक ना हो, ये बिल्कुल ऐसे ही चला जाता, सीधा पूरी तरह से ऐसे ही अर्ध चंद्रमा बना लेता तो बहुत अच्छे रिजल्ट देता है। ऐसे व्यक्ति को खूब मान सम्मान और प्रतिष्ठा मिलती है सोसाइटी में अगर ये कंप्लीट बन रहा हो। लेकिन ये अधूरा भी बन रहा है तो भी इसके लाभ होंगे। ऐसे व्यक्ति धार्मिक प्रवृत्ति के होते हैं, सोशल वर्क करने वाले होते हैं, औरों की हेल्प करने वाले होते हैं। इस वजह से समाज में इन्हें मान सम्मान और प्रतिष्ठा 40 की एज के बाद मिलती है। इसके अलावा आप देख सकते हैं यहाँ पर काफी सारी आड़ी रेखाएँ नजर आएँगी। एक से ज्यादा काम करने की क्षमता ऐसे व्यक्ति के भीतर, और ऐसे व्यक्ति मल्टीटास्किंग होते हैं, एक से ज्यादा सोर्स ऑफ इनकम धीरे-धीरे बना लेते हैं। बात करते हैं इनकी हार्ट लाइन की। आप देख सकते हैं हार्ट लाइन कुछ इस तरह से आगे बढ़कर यहाँ पर एक वी सिंबल बना रही है। इस तरह का विष्णु चिन्ह अगर हाथ हार्ट की लाइन पे बन रहा हो तो ऐसे व्यक्ति की लाइफ में अच्छी तरक्की रहती है। लेकिन अगर ऐसा व्यक्ति गलत रास्ते पर चलकर धन कमाने की कोशिश करे तो लाइफ में बहुत सारी अड़चने भी आ जाती हैं। तो जिनके हाथ पर यह चिन्ह बनता है उन्हें हमेशा यही सजेस्ट करता हूं कि गलत रास्ते पर चलकर धन ना कमाएं ताकि दिक्कत ना हो लाइफ में। हार्ट की लाइन थोड़ी सी वीक पड़ रही है, यहाँ पर आपको नजर आएगा एक इस तरह का आइलैंड बनता हुआ। आइलैंड का बनना यहाँ पर शुभ नहीं है दोस्तों। अगर ऐसा आइलैंड बन रहा हो तो हार्ट की हेल्थ को लेकर दिक्कतें आ सकती हैं साठ के आसपास की एज में, सिक्सटी के आसपास की एज में। और हार्ट की लाइन पर नीचे की तरफ चलने वाली रेखाएं इमोशनल सेटबैक्स को इंडिकेट करती हैं। उन्हीं लोगों से धोखा मिलता है जिनके ऊपर बहुत ज्यादा ब्लाइंड ट्रस्ट हो। अब बात करते हैं इनकी लाइन ऑफ माइंड की। आप देख सकते हैं माइंड की लाइन काफी अच्छी लंबाई में थोड़ा सा झुकती हुई, लेकिन साथ साथ काफी सारी ऐसी रेखाएं जो स्ट्रेस देती नजर आ रही हैं, जो इनकी माइंड लाइन को काट रही हैं। लगभग मिडिल एज तक स्ट्रेस रह सकता है लाइफ में। इस तरह की रेखा होने से एक लंबी माइंड की लाइन ओवरऑल अच्छे रिजल्ट देती है, माइंड शार्प रहता है, लेकिन मानसिक तनाव को भी यहां पर हम इग्नोर नहीं कर सकते, क्योंकि वीनस माउंट के ऊपर भी आपको ऐसी रेखाएं नजर आएंगी जिन्हें हम वरी लाइंस कहते हैं। ऐसी रेखाएं साथ साथ मौजूद हैं तो फैमिली की तरफ से वरीज मिल सकती हैं, मैरिड लाइफ में थोड़ी अनस्टेबिलिटी रह सकती है, मानसिक तनाव थोड़ा सा लाइफ में मिलता हुआ नजर आ रहा है। और अगर हम बात करें इनकी लाइन ऑफ लाइफ की, काफी अच्छी लंबाई में लाइफ की लाइन अंत में एक फिश का सिंबल बनाती हुई, कुछ इस तरह की इनकी लाइफ की लाइन, और अंत में यहां पर आपको नजर आएगा एक इस तरह से फिश जैसा सिंबल बनता हुआ। ऐसा चिन्ह अगर किसी व्यक्ति के हाथ में बन रहा हो तो ऐसे व्यक्ति की लाइफ में काफी ज्यादा यात्राएं रहती हैं, लंबी दूरी की यात्राएं ऐसे व्यक्ति करते हैं। और साथ ही साथ यह चिन्ह अगर हाथ में हो तो लाइफ में अचानक धन लाभ मिलने की संभावनाएं और कई बार इनहेरिटेड प्रॉपर्टी या कोई इनहेरिटेंस से पैसे मिलने की संभावनाएं भी बढ़ जाती हैं। ओवरऑल अगर हम लंबाई की बात करें तो लगभग 80 के आसपास की एज रहने की संभावना है, लेकिन बीच-बीच में हार्ट लाइन को भी देखना पड़ेगा। बीच-बीच में हार्ट लाइन की वीक होने की वजह से थोड़ी हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम्स भी रह सकती हैं। ओवरऑल एज जो है लंबी रहने की संभावनाएं रहेंगी। वीनस माउंट के बारे में बात करते हैं तो उभरा हुआ वीनस माउंट हर तरह की सुख सुविधाएं देगा, लेकिन थोड़ा खर्चीला स्वभाव भी रहेगा। अगर हम बात करें इनकी इस रेखा की जिसको हम विया लसिविया लाइन कहते हैं, ऐसी रेखा यहाँ पर मौजूद हो तो लाइफ में एलर्जी या एडिक्शन जैसी संभावनाएं भी रहती हैं। एंग्जाइटी तो रहेगी ही, लेकिन ये रेखाएं नेटिव को बहुत अच्छे रिजल्ट नहीं देती। ऐसी एडिक्टिव चीजों से थोड़ा सा बचकर इनको रहना होगा। तो यह एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में, और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।